World War Second fought between Allied and Axis power, choose correct. Allied power were represented by Great Britain, USA, France etcetera. Allied powers में जो इम्पोर्टेंट कंट्रीज़ थी ये थी ग्रेट ब्रिटेन, यूएसए और फ्रांस। एक्सिस पावर को रिप्रेजेंट कर रहे थे या लीड कर रहे थे जर्मनी, इटली और जापान। ये यहाँ पर दिए गए दो स्टेटमेंट है और इन दिए गए दो स्टेटमेंट में से आपको करेक्ट स्टेटमेंट चूज़ करना है। तो दोस्तों दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, राइट, और मैक्सिमम लोगों द्वारा सही आंसर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, choose correct about soybean. Soybean से संबंधित यहाँ पर दो स्टेटमेंट है, राइट, और करेक्ट स्टेटमेंट को आपको चूज करना है। It is a legume species, जी हाँ ये लेग्यूम है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन, जी हाँ ये प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स भी है, चीप सोर्स भी है, राइट। यहाँ पर भी मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, choose correct about cyanobacteria. Cyanobacteria aquatic है, राइट, ये फोटोसिंथेटिक है और ये पानी में रहते हैं। तो एक्वेटिक है तो अर्थात पानी में रहते हैं, ये यहाँ से क्लियर हो जाता है। अब फोटोसिंथेटिक है या नहीं, राइट, तो ऐसे तीन स्टेटमेंट या एक तरीके से तीन कोड यहाँ पर दिए गए हैं साइनोबैक्टीरिया के बारे में। दोस्तों तीनों ही सही है और 85% लोगों के द्वारा सही से आंसर दिया गया है। एक आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जितने लोग इसे देखते हैं उतने लोग आंसर किया कीजिए। यहाँ पर आप देखिए कि तकरीबन 980 लोगों के द्वारा इस पोस्ट को देखा गया है और 523 लोगों ने ही सिर्फ यहाँ पर अटेम्प्ट किया है। तो क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, हमें ये नहीं समझता है कि किसका, किसने सही से अटेम्प्ट किया है और किसने, अ, क्वेश्चन को गलत आंसर किया है, राइट। तो ये सिर्फ आप तक ही पता रहता है, हम सिर्फ यहाँ पर नंबर ऑफ परसेंटेज देख पाते हैं। Choose those included wild life protection act 1972 schedule 1। यहाँ पर मैं कहना चाहता था कि दोस्तों स्केड्यूल 1 जो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का, इस स्केड्यूल 1 में कौन-कौन से एनिमल्स आते हैं इन दिए गए एनिमल्स में से। तो एक है साल्ट वाटर क्रोकोडाइल, एक है घड़ियाल और एक है मगर। तो दोस्तों ये तीनों ही एनिमल स्केड्यूल्ड 1 का हिस्सा है, इस लिस्ट का पार्ट है। तो इस तरीके से एक सही आंसर बनकर आता है ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, world crocodile day is celebrated on seventeen June. अब देखिए यहाँ पर जो सेवनटीन जून है, यहाँ पर हमें ब्लैंक करना था बट गलत, ये एक तरीके से मिस्टेक हो गई। तो सही आंसर है दोस्तों सेवनटीन जून, राइट। कभी-कभी ऐसा भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, choose incorrect statement about earthquake. Earthquake से संबंधित गलत वाक्य को आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। Epicentre is the point on the earth surface directly above hypocentre or focus. देखिए एपिसेंटर वो पॉइंट होता है दोस्तों जो डायरेक्टली अबव होता है फोकस या हाइपोसेंटर के। पहला स्टेटमेंट जी हाँ सही है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि hypocentre is where an earthquake or an underground explosion originate. Hypocentre दोस्तों वहाँ होता है जहाँ पर अर्थक्वेक होता है या एक तरीके का अंडरग्राउंड एक्सप्लोजन होता है। दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। जी नहीं, यहाँ पर हमें क्या पूछा गया था, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा गया था। जैसी गलती आपने की ना वैसी गलती मैंने भी यहाँ पर कर दी है। आपको स्टेटमेंट समझना है और यही गलती आप लोगों से हुई। 58% लोगों के द्वारा इसे ऑप्शन तीन को करेक्ट आंसर बताया गया है दोस्तों, बट ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर है बिकॉज हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज़ करना था। ऐसा होता है और आप लोग इसे हमेशा कर रहे हो, जैसे कि अभी मैंने भी कर दिया था। तो इसे आप, इस गलती को आप सुधारिए। Choose correct about missile technology control regime अर्थात M T C R, M T C R से संबंधित करेक्ट स्टेटमेंट को चूज़ कीजिए। इसका एम है दोस्तों कि जो बैलिस्टिक मिसाइल्स है, एक तरीके से इस, इसकी जो पहुंच है या स्प्रेडिंग है इसे रोका जाए, इसे लिमिट किया जाए। दूसरा है कि इंडिया भी एम टी सी आर का मेंबर है, राइट। तो देखिए यहाँ पर दोनों स्टेटमेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is a which is submarine is, एक तरीके से ये बैलिस्टिक मिसाइल है, राइट। अग्नि है या धनुष है ऐसा पूछा गया था आपसे। तो दोस्तों धनुष एक तरीके का बैलिस्टिक मिसाइल है, राइट। और तकरीबन देखा जाए तो काफ़ी 22% लोगों के द्वारा सही आंसर से पर क्लिक किया गया है, या ये आंसर मैं सही तरीके से पूछ नहीं पाया। यहाँ पर दो संभावनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the name Qasim Soleimani belongs to which country. दोस्तों ईरान से बिलोंग करते हैं, राइट, आपको पता है। Islamic Revolutionary Guard Corps belong to which country, ये भी ईरान से ही बिलोंग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Iran has launched its first military satellite called Noor and Noor mean. Iran ने हालिया दिनों में अपना एक प्रथम मिलिट्री सैटेलाइट लॉन्च किया है जिसका नाम था नूर, और नूर इस शब्द का अर्थ होता है ब्यूटी, लाइट, फाइट या स्काई। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होता है लाइट, नूर अर्थात प्रकाश। और तकरीबन 40% लोगों के द्वारा इसे सही से आंसर किया गया है और मैक्सिमम लोगों ने इसे इनकरेक्टली आंसर किया है। नूर का अर्थ ब्यूटी नहीं होता, सुंदरता नहीं होता, प्रकाश होता है। Choose correct about open sky treaty. यहाँ पर ओपन स्काई ट्रिटी से संबंधित दिए गए स्टेटमेंट है, आपको करेक्ट चूज करना है। It was sign in 1992, इसे 1992 में साइन किया गया था। Come into effect in 2002, और 2002 में ये इफेक्ट में आई थी। India is a member of this treaty. जी नहीं, भारत इस ट्रिटी का मेंबर नहीं है। क्या पूछा है, करेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है। तो करेक्ट स्टेटमेंट होगा हमारा statement number, I mean option number two. Maximum लोगों ने यहाँ पर इस ऑप्शन नंबर तीन पर क्लिक किया था, बट ऐसा नहीं है दोस्तों, राइट। तो धन्यवाद इसे देखने के लिए। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। आप हमारे इस टेलीग्राम चैनल को, जिसका नाम है study for civil services S C S daily M C Q G K quiz, इसे ज्वाइन कर लीजिए। इसका एड्रेस है S C S daily quiz. Thanks for watching this video, bye.